हाय फूडीज, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। देखिए हमारा ये मसाला पनीर वाला डिश कितना यमी यमी दिख रहा है और कितना रेडिश भी दिख रहा है। चलिए शुरू करते हैं आज का रेसिपी। चलिए दोस्तों, रेसिपी के लिए पहले एक पैन लेके उसमें दो टेबलस्पून के बराबर ऑयल डालते हैं। अब उसमें जाएगा दो बड़े साइज का प्याज, वो भी चॉप किया हुआ। अभी हमारा प्याज को है ना एकदम अच्छी तरह से भून लेंगे और ये अच्छी तरह से भूनने के बाद हम उसको एक पेस्ट बना लेंगे। देखिए दोस्तों, प्याज हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी हम उसको एक ग्राइंडिंग जार में लेके अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। वही पैन में और थोड़ा सा तेल डाल के उसमें अभी हम ऐड करेंगे कुछ होल गरम मसाला, दालचीनी, दो इलायची और दो लौंग और थोड़ा सा ग्रीन चिली। अब उसको अच्छे तरह से सौते कर लेंगे। देखिए अभी हमारा ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब हम उसमें डालेंगे दो बड़े साइज़ का टमाटर, वो भी चॉप किया हुआ। प्याज को थोड़ी देर पकने देते हैं दोस्तों। उसके बाद वो अच्छी तरह से पकने के लिए हम उसमें ऐड करेंगे एक हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर और उसके बाद हम उसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक। देखिए दोस्तों, टमाटर अभी हमारा एकदम अच्छे से पक चुका है। अब हम उसमें वो ऑनियन का पेस्ट जो हमने रेडी किया था उसको डाल देंगे। अब ये मसाला को एकदम अच्छे से मिलाएंगे ये सारी चीज़ों को और उसका अच्छे से ग्रेवी प्रिपेयर करेंगे। देखिए दोस्तों, ग्रेवी का कलर कितना अच्छे से चेंज हो गया है। अभी हम उसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, वो भी दो बड़े चम्मच। अब हम उसमें डालेंगे एक टीस्पून के बराबर कश्मीर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर। अब इस सारे मसालों को फिर से थोड़ा अच्छे से मिलाएंगे।
सारे मसाले अच्छे से पकने के लिए हम उसमें आधा कप के बराबर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। थोड़ी देर पकने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे चिकन मसाला, वो भी एक टीस्पून। उसमें और अभी जाएगा थोड़ा सा कसूरी मेथी। फ्रेंड्स, अगर मेरा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अगर अच्छा नहीं भी लग रहा है तो डिसलाइक कीजिए। अगर थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, करी का तो असली मज़ा ग्रेवी में ही होता है। तो चलिए, हमारा ग्रेवी अभी लगभग रेडी हो चुका है। हम अभी उसमें ऐड कर देते हैं हमारा पनीर। मैंने यहाँ दो सौ ग्राम पनीर लिया हूँ। यहाँ जो मेरा ग्रेवी है वो बहुत ही थिक है दोस्तों, तो अभी मैं उसमें और थोड़ा सा पानी ऐड कर रहा हूँ। अगर आप लोग को ऐसे ही सूखा सूखा खाना पसंद है तो उसको इससे आप ऐसे ही खा सकते हैं, अगर नहीं तो और थोड़ा पानी उसमें ऐड करके उसके हिसाब से नमक डाल के उसका टेस्ट को एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, उसका ग्रेवी के साथ पनीर हमारा कितना अच्छे से पक गया है। अभी हम उसमें ऐड करते हैं हाफ कप मिल्क, वो भी फुल क्रीम मिल्क है दोस्तों, और उसको एकदम अच्छे से मिला लेते हैं अपना ग्रेवी में। देखिए दोस्तों, मिल्क डालने के बाद हमारा कलर कितना अच्छा आया है। अब उसमें ऐड कर देते हैं दो टीस्पून चीनी। उसके क्या होता है ना, हमारा करी का जो ग्रेवी होता है उसका टेस्ट जो है बैलेंस आ जाता है। कुछ भी अगर ऊपर नीचे हो तो वो चीनी उसमें एडजस्ट कर लेता है। आ, मैं अपने टेस्ट के हिसाब से एक हाफ टी स्पून फिर से नमक डाल रहा हूँ। अभी लगभग हमारा करी रेडी हो चुका है। उसको और थोड़ा सा मिला के दो मिनट तक पका के फिर हम उसको प्लेट में निकाल देंगे। देखिए दोस्तों, करी हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अभी हम उसको एक प्लेट में निकाल रहे हैं और इसे देख के ही तो मेरा मुंह में पानी आ रहा है दोस्तों। इसको रोटी, नान, चावल आप हर डिश के साथ खा सकते हैं। अभी उसमें थोड़ा सा धनिया के साथ मैं स्प्रिंकल करके उसको गार्निशिंग कर रहा हूँ। देखिए कितना यमी यमी और डिलीशियस दिख रहा है मेरा ये पनीर वाला डिश। चलिए, thank you for watching.